भारतीय रेल्वे दुनिया में चोथा सबसे लंबा रेल्वे नेटवर्क है जबकि एशिया में दूसरा अगर भारतीय रेल्वे के कुछ नेकसिस की बात की जाए तो देश में रेल्वे नेटवर्क की लंबाई 78,000 किलोमीटर से भी ज्यादा है देश के अलग-अलग भाश्या और संस्कृती वाले राज्यों को रेल्वे नेटवर्क एक तार से जोड़ता है रेल्वे से लाखो करूडों लोग यात्राएं करते हैं लेकिन शायद ही उन्हें कभी मुफ्त में यात्रा करने को मिली हो ऐसा नहीं है कि इस खास रूट पर यात्रा करने का सौभा के कुछ खास लगों को ही मिलता है इस रूट के लिए किसी तरह की योकिता या सरकारी सेवा की भी जरूरत नहीं होती है कोई भी आकर 13 किलोमीटर लंबे इस रूट पे मुफ्त यात्रा कर सकता है और उसे चेक करने के लिए कोई TTE भी नहीं आता रेलवे का जो रूट मुफ्त है उसका नाम है भाकडा नंगल ट्रेन रूट भाकडा नंगल ट्रेन भाकडा 20 मैनेजमेंट बोर्ट की ओर से मैनेज की जाती है हिमाचर प्रिदेश और पंजाब के बौडर पर चनने वाली ये ट्रेन का रूट 13 किलोमीटर लंबा और काफी खुबसूरत है ट्रेन रूट सतलच नदी से होकर जाती है और इस रूट पर यात्रियों से कोई किराया नहीं वसूला जाता ताकि ज्यादा से जादा लोग आकर भाकडा नंगल बांध को देख सकें सतर सालों से इस रूट पर ये ट्रेन चल रही है ट्रेन में पहले दस बोगियां थी लेकिन अब तीन ही रह गई है ये सभी लकडी की बनी होती है इसे बीबी एमबी के करमचारी हेरिटेच की तरह देखते हैं और यहां आने वाले परटकों का वो स्वागत करते हैं ये ट्रेन रूट पहाडों को काट कर दैम तक जाता है इसे देखने सेकडों यात्री आते हैं लेकिन छात्रों की संख्या सबसे जादा रहती है भाकरा नागल बांध को बनाते वक्त भी रेलवे की जरिये काफी मदद ली गई थी इसका निर्मान कारे सन 1948 में शुरू हुआ था और मजदूरों मशीनों को ले जाने के लिए रेलवे ट्राक बना कर इस्तमाल किया गया था बांध 1963 में आपचारिक रूप पर खुला और ये सबसे उचे स्ट्रेट ग्राविटी डैम के तोर पर मशुहूर है बांध का इतिहासिक महत्व होनी के बाद भी इस रेल रूट पर कमर्शिलाइजेशन नहीं किया गया क्योंकि BBMB चाहती थी कि अगली पीड़ी इस विरासत को देखने के लिए यहां आती रहे ट्रेन से भाकड़ा के आसपास के गाउं बर्मला, ओलिंटा, नहिला भाकड़ा, हंडोला, स्वामीपूर, खेड़ाबाग, काला कुंट, नंगल, सलांगडी, सहित तमाम जगों से लोग यात्रा करते हैं ये रूट काफी ज्यादा खुबसूरत है और पहाडों को काट कर बनाया गया है इसलिए आपको इस ट्रेन से भाकड़ा नागल डैम का एक कम्प्लीट वियो मिलता है जो अपने आप में बेहत खुबसूरत है तो अगले बार जब आप पंजाब का रुख करें तो एक बार इस ट्रेन में जाना बिलकुल भी मत बूले और इसी तरह के और इंट्रेस्टिंग वीडियोस के लिए देखते रहें अमरुजाला